कि हलो फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में किस तरीके से हम close test को accuracy के साथ और कम से-कम समय में solve कर सकते हैं SSC exam में और banking exams मैं तो इसमें मैंने एक real close test लिया है CGL mains exam का और उसको हम discuss करेंगे तो इसको समझने के आप पूरा वीडियो एंड तक देखें और इससे पहले इस टारगेट बैच के बारे मैं मैं इन्फर्म करना चाहूंगा आपको यदि आप SSE CGL के लिए सीरेस एस्परेंट है तो आप हमारा इंग्लिश के लिए और GK के लिए टारगेट बैच जोइन कर सकते हैं इसका लिंक उनको आप कह सकते हैं कि वो tricky होते हैं थोड़े से और उसमें आपको vocabulary की knowledge तो होनी ही चाहिए और vocabulary के लाबा आपको एक logical sense होना चाहिए आपके अंदर तो ये दोनों चीज़ें यदि आपके अंदर हैं तो आप आसानी से close test को solve कर सकते हैं और इसके लिए practice सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जितने ज़्यादा practice करेंगे उतना ही ज़्यादा आप accuracy आप achieve कर पाएंगे अब देखें यहां से हम यदि इसको पढ़ें तो पहले सबसे पहले इसको पढ़ना है और एक रफ आइडिया लगाना है कि किस बारे में है ये close test man has been the ecosystem for a very time and is forced to that the environment resources are environmental problems तो ये हो रहा है और जो लेयर का जो fossil fuels का depression हो रहा है जो resources हमारे कम होते जा रहा है उसके बारे में है यह पूरा जैसे यहां पर एक word आया है deforestation ठीक है तो यह पूरा environmental problems के बारे में हैं तो इसको हम पढ़ते हैं और इसका answer हम लेकालते है man has been the eco sphere for a very अब हम यहां पर क्या लगाएंगे देखें चुकि यहां पर has been लगा हुआ है इसलिए इसमें आपको ing का एक word चाहिए ठीक है और यहां पर option क्या दिये है tempering with, tempering with, tempered with और tempered by देखें टेमपर जो word है इसके दो-तीन meaning है जो मैं आपको बता रहा हूँ एक होता है t-a-m-p-e temper, ठीक है इसका आर्थ होता है छेड़ चाहर करना किसी चीज से जैसे आपने cricket में ball tempering के बारे में सुना होगा ठीक है जो ballers होते हैं वो ball tempering के आरोप में पकले जाते हैं और उनको परिश्ट किया जाता है तो temper का आर्थ होता है किसी भी चीज से छेड़ चाहर करना physical form में ठ ठीक है T.A.M.P.E. और T.E.M.P.E. जो होता है इसका आर्थ होता है एक तो temperament होता है किसी व्यक्ति का state of mind होता है और एक यह chemical process में भी हम tempering का use करते हैं जैसे steel जो होता है उसको हम hard करते हैं ठंडा करके गरम करते हैं फिर गरम करते हैं इस तरह का एक process होता है उसको भी हम बो E आता है एक ही यहां पर आता है और एक ही यहां पर आता है लेकिन यहां पर हम क्या बात कर रहे हैं मैं क्या कर रहा है हम लोग environment के साथ क्या कर रहे हैं हम लोग environment के साथ छीड़ चाड़ कर रहे हैं इसका मतलब यह है कि हम लोग ज़्यादा पीड़ काट रहे हैं क्योंकि urbanization हो रहा है और शेहरी करण हो रहा है पैट्रोल और डीजल को बहुत ज़्यदा खर्च कर रहे हैं उनको बचाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं ठीक है और जो जो फैक्टरीज वरा लगती हैं उस पर करबन डाइक्साइड जो होता है उसकी वज़े से एन्वार्मेंट के साथ हम छेड़ चाड कर रहे हैं तो यहां पर छेड़ चाड वाला जो वर्ड है वो है टेम्परिंग और चूकि यहां पर हैस बीन लगा हुआ है इसलिए आप ing form का word यहाँ पर लगाएंगे तो tempering एक तो T-A-M-P-E-R-I-N-G लगाएंगे और एक tempering के साथ with proposition का use होता है ठीक है तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो होगा A, tempering with यह आप tempered लिखते हैं यहाँ पर, tempered with ठीक है, man has been tempered with तो यह passive voice बन जाएगा और इसका आर्थ हो जाएगा, man has been tempered, मतलब man के साथ छेड़ चाड़ की गई है, जो की गलत होगा, तो यहाँ पर सही आप क्या होगा, सही क्या बोलना चाहते हैं आप यहाँ पर, passage क्या बोलना चाहता है, passage बोलना चाहता है, man has been tempered मैं ऐसे, for a very long time, short times का तो कोई sense नहीं बनेगा, little time का भी कोई sense नहीं है, little कम या छोटा होता है, longer नहीं आएगा, क्योंकि longer एक comparative degree है, तो इसी लिए close test में आपको grammar की knowledge भी होनी चाहिए, तो यहाँ पर answer होगा आपका, long and is force to, 43 में क्या options है, 43 में, देखे, look जो होता है, उसके बाद हम एक object लगाते हैं, जैसे look at the board, look at me, ठीक है, तो, चुकि यहाँ पर proposition नहीं है, इसलिए इस पर look नहीं आएगा, recognize का आर्थ होता है, पहचानना, do का मतलब होता है, करना, तो man क्या है, man को force किया गया है, कि वो देखे, ठीक है तो, man is forced to see, that the environmental resources are, environmental resources जो है, वो कैसे हैं, तो यहाँ पर क्या चीच चाहिए आपको, यहाँ पर एक adjective चाहिए, जैसे, they are intelligent, they are stupid, तो resources are, मतलब जैसे जैसे बाद बोलूँ के, he is intelligent, तो इस वाले structure by intelligent जो क्या है, वो adjective है, तो इसलिए एक तो यहाँ पर adjective चाहिए, और एक adjective ऐसा चाहिए आपको, जो context के साब से meaningful हो, तो environmental resources हैं, जैसे petrol हुआ, diesel हुआ, fossil fuels हुए, ठीक है, यह कितने हैं, यह जादा है या कम है, इनकी कम का equivalent word आपको चाहिए, लेकिन कम का equivalent word जो होना चाहिए, वो adjective की form में होना चाहिए, तो यहाँ पर आपकी grammar भी चेक हो रही है, और word की जो mastery है, वो भी आपको चेक हो रही है, तो scarcity जो है, वो noun है, ठीक है, evident adjective है, लेकिन evident का मतलब क्या होता है, परियाप्त, तो परियाप्त यहाँ पर नहीं sense बनेगा, क्योंकि यहाँ पर हम environmental resources के कम होने की बात कर रहे हैं, ठीक है, depletion एक noun है, तो इसलिए यह नहीं आएगा, यह तीनों word इसमें नहीं आएगे, इसमें जो सही adjective होगा, वो होगा scarce, scarce, scarce का आर्थ होता है, कम, जिनकी कमी है, scarcity का आर्थ होता है, कमी, scarcity अपने आप में एक noun है, तो यहाँ पर सही जो answer होगा, वो होगा, scarce, environmental resources are scarce, environmental problems are, अब देखें, यहाँ पर क्या option है, really, badly, sadly and happily, happily तो होगा नहीं, क्योंकि environmental problem जो है, यह problem है, और problem के साथ, हम happy word नहीं जोड सकते, sadly और badly, थोड़ा सा physical sense में use होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम यह बोलना चाह रहे हैं, कि environmental problem जो है, वो बास्ता में social problem है, क्योंकि man ने उन problems को create किया है, man ही पेल काटते हैं, man ही ज़्यादा petrol यूज करता है, ठीक है, तो environmental problems are social problems, because they have been created by man, तो they are really social problems, हम लोग बोलेंगे, they are really social problems, यहाँ पर badly social problems या sadly social problems कहना, गलात होगा क्योंकि इसका कोई sense नहीं बन रहा, badly social problems, ठीक है, तो environmental problems are really social problems, अब हम 46 में देखते हैं, they begin with people as and end with people as victim, यहाँ पर देखिए, क्या बोलेंगी कोशिश कर रहे हैं, कि व्यक्ति के द्वारा ही problem शुरू होती हैं, और व्यक्ति को, एक इंसान को, इंसान ही उसका victim बनता है, environmental problem के वैसे, heat बढ़ती जा रही है, है, resources कम हो रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, कि they begin with people as and end with people as victim, मतलब environmental problem का जो cause है, वो people है, कालन जो है, वो people है, और people ही ultimately उसका victim बनता है, उसका भुक्त भोगी बनता है, तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा, cause, ठीक है, they begin with people as cause and end with people as victim, मतलब जो environmental problem है, उसका जो कारण है, वो people है, और end, और people ही उसका भुक्त भोगी है, ठीक है, effect और affect में क्या अंतर है, affect एक verb है और affect एक noun है, तो यहाँ पर जो सही sense बन रहा है, वो cause से यहाँ पर आपका सही sense बन रहा है, तो इसमें आएगा आपका cause, and end with people as victim, unplanned use of resource, अब यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, यहाँ पर चू की resultant लिखा है, तो इसलिए यहाँ पर आपको V3, वर्प की third form चाहिए, तब ही तो आप इसको V3 को लगा पाएंगे, singular subject है, तो इसलिए has यहाँ आपका सही answer होगा, have plural है तो नहीं आएगा, had past में आता है तो नहीं आएगा, has been के साथ हम I.N.G. form लगाते हैं तो वो नहीं आएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा, unplanned use of resource has resulted in the depletion of fossil fuel, चुकि हम resources का unplanned use करते हैं, इसलिए fossil fuel जो है ठीक है, diesel, petrol और fossil fuel जो है, यह deplete होते जा रहे हैं, यह कम होते जा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि प्रत्वी पर इस समय जो petrol और diesel है, वो maximum पूरी प्रत्वी पर, maximum उसकी जो life है, वो है 100 साल, 100 years, 100 years के बाद petrol डीजल सब कुछ, खतब हो जाएगा, और यह खतब होता जा रहा है, depletion of fossil fuel, अब यहाँ पर चुकि हम depletion of fossil fuel की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, air की किस चीज़ की हम बात कर रहे हैं, air की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर pollution, polluted, adulteration and stale, तो यहाँ पर हम air pollution word यूज करेंगे, air pollution कहना सही होगा, polluted, polluted of air, यदि हम ऐसे बोलते हैं, तो यह कहना गलत होगा, polluted of air, pollution of air हम बोल सकते हैं, adulteration हम बोलते हैं, मिलावट को, और adulteration जो word है, यह air के साथ नहीं जाता है, stale कार्थ होता है, बासी जो fresh का उल्टा है, तो यहाँ पर आपका सही जो answer होगा, that is, pollution pollution of air and water, pollution of air and water देखें, water का भी यह pollution ही होता है deforestation which has resulted in deforestation की वज़े से fossil fuel के depletion की वज़े से किस चीज का imbalance create हुआ है ecology का imbalance create हुआ है, लेकिन ecology एक subject का नाम है, imbalance को हम बोलेंगे ecological balance तो यहाँ पर answer होगा आपका ecological imbalance and draining away of national wealth national wealth को हम drain कर रहे हैं, उसको खतम कर रहे हैं, उसको निचोड रहे हैं, ठीक है किस medium के द्वारा निचोड रहे हैं हम heavy expenditure on oil and power generation जो oil और power generation की वज़े से heavy expenditure हो रहा है उस medium की वज़े से national wealth हमारा deplete होता जा रहा है, और जब हम medium के through किसी चीज़ को करना बताते हैं तो उसके लिए हम word लगाते है through, उसके लिए हम by नहीं लगाते हैं by agent के लिए आता है जिसके द्वारा कोई काम किया जाता है, तो यहाँ पर heavy expenditure और power generation के द्वारा कोई काम नहीं किया जा रहा, इन mediums के through national wealth का depletion होता है, तो इसलिए यहाँ पर आपका through कहना आपका सही होगा, एक thorough दिया है इसमें thorough का मतलब होता है पूरा या complete तो वो तो meaningless है, यहाँ पर through कहना आपका सही answer होगा तो इस तरीके से यह यह आप close test करते हैं, SSC और banking exams में, हलाकि banking exam का pattern थोड़ा अलग होता है, SSC exam में छोटे close test आते हैं लेकिन थोड़े से tricky होते हैं वो और सारे words की meaning आपको अच्छे तरीके से याद होना चाहिए, grammatical concepts आपके clear होने चाहिए, particularly propositions आपके clear होने चाहिए, किस word के साथ कौन सा word आएगा, जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया कि medium को बताने के लिए through हम लगाते हैं यहाँ पर मैंने बताया कि tempering के बाद हम with लगाएंगे ठीक है, कौन सा word adjective है कौन सा word noun है, यह part of speech की भी आपको अच्छी knowledge होनी चाहिए तो यह सारी चाहिए, collectively close test में check होती हैं आपकी तो इसलिए close test एक बहुत ही अच्छा tool है students की proficiency, English proficiency को check करने के लिए इसमें आप SSC CGL के लिए English का और GK का professional guidance लेना चाहते हैं इसके लिए target batch हमारा चल रहा है इसको आप 30 July 2018 तक join कर सकते हैं, इसमें आपको cable English की fees देना है GK का पूरा content इसमें free रहता है सारी e-books इसमें आपको free मिलती है PDF इसमें आपको free मिलती है और target batch का जो link है वो आपको email ID पर भीजा जाता है वहाँ पर आप सारे वीडियो चलाके आप देख सकते हैं वीडियो क्लासिस के form में इसको आप mobile पर भी चला सकते हैं तो इसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा और इसके रिगारिंग आप उससे बात भी कर सकते हैं और KTM के थूरू भी इस course को आप जोइन कर सकते हैं तो कैसा लगा आपको ये वीडियो क्लास ये अच्छा लगा तो इसको like करें और share करें और इस channel को आप जरूर जरूर सब्सक्राइब करें इस channel का नाम है इस रवांटेज YouTube channel और जब आप subscribe करते हैं तो bell का आईकोन भी आप जरूर दबाएं तभी आपको सारे notifications इसमें आपको time पर मिलेंगे इस email ID पर आप मुझे अपना feedback दे सकते हैं बसंत single 2210 at the rate of gmail.com तो इस video class में इतना ही अब मैं आप से मिलूँगा next video class में Thank you आप आपको तक है कई और मुझे टेनुए new चेऊको जब अब में परिछाद की पाल बस्त क्वित आपको चाब मैं जि झेल? झाल झाल